Hello and welcome to Bollywoodwallah. I am Sonup. दोस्तों Bhool Bhulaiyaa 3 फिल्म देखकर आ रहा हूं मैं थिएटर से। दोस्तों दिवाली है, हैप्पी दिवाली मैं विश करूंगा आप सभी लोगों को। एंड एक बात बता देता हूं मैं, अगर आप चाहते हो कि आपका ये दिवाली एंटरटेनिंग बने, एक्साइटिंग बने, एंगेजिंग बने, थ्रिलिंग बने एंड सुपर हैप्पी बने, तो अभी के अभी जाइए और Bhool Bhulaiyaa 3 फिल्म देखिए थिएटर में। दोस्तों it's a terrific outstanding family entertainer, terrific outstanding family entertainer. That is what Bhool Bhulaiyaa 3 film is. It's got the perfect blend of horror and comedy. Horror और कॉमेडी का एक बहुत ही बेहतरीन मिश्रण आपको इस फिल्म में देखने का मौका मिलेगा। बहुत ही एक अच्छा स्टोरी है, बहुत बढ़िया सस्पेंस है एंड बहुत ही एक सुपर्ब क्लाइमैक्स है। और साथ में परफॉर्मेंसेस की अगर मैं बात करूं दोस्तों, Kartik Aaryan एब्सोल्युटली रॉक्स, लाजवाब लाजवाब बेहतरीन काम किया है Kartik Aaryan ने। Vidya Balan is brilliant, Madhuri Dixit absolutely superb, Tripti Dimri very very good, and साथ में you have Sanjay Mishra and Vijay Raaz, Rajpal Yadav, Ashwini Kalsekar, all these people, the supporting star cast is also absolutely superb. दोस्तों ये सारे लोगों ने मिलके जो समा बांधा है, जो माहौल बांधा है फिल्म Bhool Bhulaiyaa 3 में, आप जब देखोगे दोस्तों, it will be a journey that you will absolutely enjoy. It will be a ride that you will absolutely enjoy. That is the kind of feeling, that is the kind of impact, that is the kind of experience you will get when you watch Bhool Bhulaiyaa 3 in theaters. दोस्तों अभी के अभी जाइए और देखिए इस फिल्म को थिएटर में। दोस्तों इनफैक्ट मैं आपको एक बात बताता हूं, जिस तरह से फिल्म शुरू होता है ना, वो शुरुआत वाला जो पहला सीन है, मैं आपको बिल्कुल स्पॉइलर नहीं दूंगा, मैं बताऊंगा नहीं क्या होता है उस सीन में, लेकिन आप देखिए वो पहला सीन आप जब देखोगे आपके मन में एक सवाल पैदा होगा, एक जिज्ञासा जाग उठेगा आपके मन में, क्यूरियोसिटी जाग उठेगा आपके मन में। आप पूछोगे ये क्यों हो रहा है, एंड जो भी कुछ हो रहा है वो क्यों हो रहा है, why is it happening and who is it, कौन है। तो ये सवाल आपके मन में जरूर जाग उठेगा वो पहला वाला सीन देखकर। और उसके बाद दोस्तों in enters the very dashing, the dynamic, the handsome, the very very talented Kartik Aaryan as Rooh Baba. दोस्तों और इस बार रूह बाबा का जो मत-, मतलब जलवे आप बोल सकते हो, वो जो दिखाता है Kartik Aaryan उनके परफॉर्मेंस द्वारा एंड जो स्टोरी लाइन जाता है, रूह बाबा क्या कुछ करता है इस बार, खासकर वो पिंटू वाला सीन जो है दोस्तों, it's hilarious, it is funny, it is superbly done दोस्तों, एंड आप एंजॉय करोगे जो भी कुछ रूह बाबा करता है, भूतों के साथ उनका जो वार्तालाप जिस तरह से होता है वो जब आप देखोगे, it is terrific, it is superb to watch. और उसके बाद दोस्तों कैसे Kartik Aaryan की का जो मुलाकात है वो तृप्ति डिमरी से कैसे होता है, how do they meet, उनके बीच में क्या इक्वेशन बैठता है। एंड then जब Kartik Aaryan कदम रखता है हवेली में, क्या कुछ देखता है Kartik Aaryan, क्या कुछ महसूस करता है Kartik Aaryan का किरदार। दोस्तों what does he encounter, ये जो फास्ट पेस, टाइट और ग्रिपिंग और एंगेजिंग तरीके से आपको इस फिल्म में देखने का मौका मिलता है ना, वो आपको एंगेज करके रखेगा दोस्तों। एंड वन बाय वन जो कैरेक्टर्स है, जो किरदार है फिल्म में, all, all of them are introduced and then you wait for Vidya Balan to enter, क्या एंट्री है उनका, and then comes Madhuri Dixit. And दोस्तों मैं आपको एक बात बता देता हूं, विद्या बालन और माधुरी दीक्षित के जो किरदार को लेकर जो सस्पेंस क्रिएट होता है इस फिल्म में, वो भी बेहतरीन है दोस्तों, very very nicely done. And then horror की अगर मैं बात करूं, जैसे मैंने कहा, I, I said it earlier, it's got the perfect blend of horror and comedy. मतलब हॉरर और कॉमेडी का जो सुपर मिश्रण है, इसमें हॉरर जिस तरह से लगता है दोस्तों, you will enjoy watching that horror. वो हॉरर आपको बांधे रखेगा, एंगेज करके रखेगा। एंड जंप स्केयर मोमेंट्स जिस तरह से कंस्ट्रक्ट हुआ है इस फिल्म में, सुपर। और कॉमेडी की अगर मैं बात करूं, the jokes are witty, the punch lines are funny, it will make you laugh out loud, no doubt about it. And वो जो इंटरवल पॉइंट है दोस्तों, वो इंटरवल पॉइंट, वो इंटरवल ब्लॉक भी बहुत बढ़िया है। और इंटरवल के बाद जो सीन आता है दोस्तों, जिस तरह से जो सेकंड हाफ जिस तरह से शुरू होता है दोस्तों, let me tell you, वो मिस बिल्कुल मत करना आप, आपको बहुत बहुत बढ़िया लगेगा। एंड सेकंड हाफ भी बहुत ही टाइट है, बहुत ही फास्ट पेस्ड है, बहुत अच्छा एंगेजिंग ग्रिपिंग तरीके से आगे बढ़ता है। एंड यहां पे मैं क्रेडिट देना चाहूंगा डायरेक्टर अनीस बाज़मी जी को। उन्होंने फर्स्ट हाफ हो या सेकंड हाफ हो, दोनों हाफ्स में जो हॉरर और कॉमेडी का मिश्रण है वो कंसिस्टेंटली छिड़का है, कंसिस्टेंटली पेपर किया है, which is very very good. And second half जिस तरह से जाता है दोस्तों, धीरे धीरे the tension rises, you feel the horror, you enjoy the comedy, और उसके बाद दोस्तों wait for the main suspense, the main twist. दोस्तों जो मेन सस्पेंस, जो मेन ट्विस्ट है दोस्तों, वो तो इतना अनप्रेडिक्टेबल है, वो जब आपके सामने आएगा आप चौंक जाओगे, आप बोलोगे भाई ये तो मैंने कभी कदापि एक्सपेक्ट नहीं किया था। The way it happens, the way it unfolds, it's brilliantly done, absolutely brilliant. And brilliant is also the climax. आप क्लाइमैक्स देखो दोस्तों, इतना बेहतरीन, इतना सुपर्ब, इतना ब्रिलियंट क्लाइमैक्स, बहुत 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 बढ़िया लगेगा आपको दोस्तों। This is what Bhool Bhulaiyaa 3 is all about. कहानी बहुत बहुत बढ़िया, जैसे मैंने कहा लिखा है आकाश कौशिक ने, बहुत ही अच्छा कहानी उन्होंने लिखा है, बहुत अच्छा सस्पेंस, बहुत अच्छा ट्विस्ट उन्होंने लिखा है, जो देखोगे जब आप, आपको बहुत बढ़िया लगेगा दोस्तों। दूसरी बात मैं प्रेज करना चाहूंगा, क्रेडिट देना चाहूंगा इस फिल्म के डीओपी सिनेमेटोग्राफर को, जो है मनु आनंद। बहुत ही अच्छा विजुअल्स उन्होंने क्रिएट किया है।
बहुत अच्छा एक विजुअल डिलाइट, विजुअल ट्रीट भी आपको मिलेगा ये फिल्म देखते वक्त। खासकर गानों का जो पिक्चराइजेशन हुआ है, it is very very beautiful to watch, no doubt about it. दोस्तों अब अगर डायरेक्शन की अगर मैं बात करूं, अनीस बाज़मी जी ने जो डायरेक्शन दिया है, बहुत ही अच्छा एक एंगेजिंग नैरेटिव उन्होंने वीव किया है, क्रिएट किया है थ्रू his direction. बहुत अच्छा काम भी उन्होंने निकलवाया है सारे के सारे लोगों से। So credit to Anees Bazmee for absolutely masterful great direction. दोस्तों अब एक्टिंग परफॉर्मेंसेस की अगर मैं बात करूं दोस्तों, Kartik Aaryan shines, Kartik Aaryan rocks, Kartik Aaryan is outstanding, Kartik Aaryan is brilliant in this film. यार जितनी तारीफ की जाए Kartik Aaryan की उतनी ही कम है। You will run out of adjectives while trying to describe or praise Kartik Aaryan's performance in Bhool Bhulaiyaa 3, because he has delivered such an impactful, such a super impressive performance, no doubt about it. Dosto, he dances like a dream, romances like a king. He dances like a dream, romances like a king. That is what Kartik Aaryan is. Romance करना भी उनको बहुत अच्छे से आता है, डांस करना भी उनको बहुत अच्छे से आता है। डांसिंग में भी नंबर वन है, रोमांस में भी नंबर वन है, कॉमिक टाइमिंग भी इनका एब्सोल्युटली बेहतरीन है, सबसे बेस्ट कॉमिक टाइमिंग है इनका आज के तारीख में अगर हम बात करें। एंड प्लस ऑफ कोर्स अगर हम इमोशंस की बात करें, जहां पर इमोट करना है वो सीन्स में भी Kartik Aaryan नंबर वन है। और खासकर इस फिल्म में जहां पर वो हॉरर सीक्वेंस जिस तरह से कंस्ट्रक्ट किया है, वो हॉरर सीक्वेंस जिस तरह से अनफोल्ड होता है, उसमें आप Kartik Aaryan का परफॉर्मेंस देखना दोस्तों, जो परफॉर्मेंस, जो रियलिस्टिक नेचुरल परफॉर्मेंस दिया है Kartik Aaryan ने उस हॉरर सीक्वेंसेस में, That's also absolutely brilliant to watch. Kartik Aaryan shines and shines and shines in this film, Bhool Bhulaiyaa 3, no doubt about it. Vidya Balan, brilliant. She is a powerhouse performer, dosto. Very natural, very, very effortless performance. Absolutely brilliant to watch. Madhuri Dixit, diva है Madhuri Dixit. उनका जो aura, उनका जो swag था, that was absolutely superb to watch, superb to see. And let me tell you, dosto, वो जो dance off है between Madhuri Dixit and Vidya Balan, इतना सुपर्ब है वो। जब गाना आप देखोगे, वो डांस आप देखोगे, वो एक्सप्रेशंस आप देखोगे of both this superstar actresses Vidya Balan and Madhuri Dixit, you will absolutely love, you will absolutely clap as well. वैसा तालीमार इंपैक्टफुल डांस परफॉर्मेंस है, क्लासिकल डांस परफॉर्मेंस है माधुरी दीक्षित एंड विद्या बालन का। तृप्ति डिमरी लुक्ड एब्सोल्युटली ब्यूटीफुल और बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही ब्यूटीफुल परफॉर्मेंस उन्होंने भी दिया है दोस्तों। इसके अलावा Sanjay Mishra, Rajpal Yadav and Ashwini Kalsekar, the trio, oh they are a riot दोस्तों। जो कॉमिक टाइमिंग है इन तीनों का, जो कॉमेडी है, जो वन लाइनर्स है और उनका जो परफॉर्मेंस है, जो फिजिकल कॉमेडी भी आप बोल सकते हो, बांधे रखेगा आपको। It will give out, their performances will give out a lot of laugh out loud moments for all of you to enjoy, no doubt about it. Vijay Raaz is also absolutely brilliant दोस्तों।
This is what Bhool Bhulaiyaa 3 is, a complete family entertainer. जाइए, अपने परिवार को लेकर जाइए और एंजॉय कीजिए Bhool Bhulaiyaa 3 थिएटर्स में। That is what I would say. 4.5 stars for this absolutely brilliant terrific family entertainer. आप भी जाइए, आप भी देखिए Bhool Bhulaiyaa 3 थिएटर्स में और देखने के बाद मुझे बताना आपको ये फिल्म कैसे लगा। And of course like share and subscribe भी करना चैनल को, वीडियो को, एंड सुपर थैंक्स का ऑप्शन भी है, वो भी आप दे सकते हो। और साथ में इंस्टाग्राम पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हो, मेरा यूजर नेम है bollywoodwallah। चलिए टाटा।